मेरे साथी, मैं बड़ा खुश हूं। हमें लगता है जब इस नोटिस को आप पढ़ोगे ना तो हमसे कई गुना ज्यादा आप खुश हो जाओगे। मैंने हमेशा से कहा आपको सिर्फ अपना टेंशन है, लेकिन हमें आप तमाम छात्रों का टेंशन है। मेरे साथी, सबसे बड़ी खुशी का पल तो ये है ना, कहां से शुरू करूं और कैसे करूं। सर, हजारों बच्चों का डेली मैसेज आता था, गुरुजी मॉपअप नहीं होगा क्या गुरुजी, मेरे मम्मी पापा डांट रहे हैं, बोल रहे हैं अब पढ़ाई करो, मॉपअप नहीं होगा क्या सर, सच में मॉपअप नहीं होगा क्या सर? मैं उन बच्चों के चेहरे पे जब निराश देखता था ना, तो मेरे आंखें इमोशनल हो जाता था। मुझे लगता था मैं एक भरोसा देकर के रखा हूं बच्चों को, अगर सच में नहीं आया मॉपअप तब क्या होगा। सर मैं बड़ा खुश हूं आज, उससे ज्यादा तब खुश हो जाएंगे जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं आपको पहले यह बता देना चाहता हूं, बीसीसी का 18 सितंबर रात 8 बजे एक बड़ा नोटिस आता है। ये वीडियो मैं बना रहा हूं रात को 10 बजे, क्योंकि सर मेरा 9 बजे तक क्लासेस रहता है, रात 9 बजे तक क्लासेस रहता है, उसके बाद मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं। ठीक है, हमारी कहानी ये है मेरे साथी कि मैं आपको बताऊं, आ जाओ सर। ठीक है, ये बीसीसी का एक नोटिस आया, इसके बाद हम आपको सब कुछ बताएंगे, काउंसलिंग कैसे करना है, नहीं करना है, कितना सीट खाली है, वो तमाम कहानी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आइएगा ये नोटिस की तरफ। आओ, ये नोटिस आपको कैसे डाउनलोड करना है सब बताएंगे। देखो, कहता है ये नोटिस जो है वो 18/9/2024 को है, मतलब ये नोटिस आपको 18 सितंबर को है। डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश परीक्षा यानी पॉलिटेक्निक का है सर। ठीक है, हाँ, आप जरा नीचे आइएगा और नीचे में सबसे नीचे आइएगा जिससे हमें इंतजार था, है ना। देखो सर, कहता है seat matrix, seat matrix posting for online mop up counselling on website. मतलब मेरे साथी, सीट मैट्रिक्स का मतलब होता है कि मॉपअप राउंड में कितना सीट खाली है वो 18 सितंबर को जारी हो जाएगा, लेकिन 18 सितंबर को नहीं हुआ है। 19 सितंबर शाम तक तक में सीट मैट्रिक्स आ जाएगा कि किस कॉलेज में कितना सीट खाली है। सीट मैट्रिक्स जैसा ही आपके पास आएगा, सबसे पहले हम आपको बता देंगे कि किस कॉलेज का कट ऑफ कितना जाएगा, कितना रैंक पे कौन कॉलेज आपको डालना चाहिए। बस सीट मैट्रिक्स आने दो। बीसीसी ने कहा कि 18 तारीख को आ जाएगा, क्योंकि बीसीसी ने रात को 18 तारीख को रात 8 बजे उन्होंने वेबसाइट पे ये नोटिस ही दिया है, तो ये सुबह 19 तारीख को शाम तक में दे देगा ये नोटिस। लेकिन आपका जो ऑनलाइन है, starting date willingness counselling choice filling online, मतलब आपका चॉइस फिलिंग जो काउंसलिंग होगा वो ऑनलाइन होगा। कहता है चॉइस फिलिंग सीट अलॉट जो है वो आपको 20 सितंबर से शुरू हो जाएगा। कहता है starting willingness choice filling and registration, कहता है मॉपअप काउंसलिंग जो है वो 20 सितंबर से शुरू होगा और last date willingness choice filling registration Last date and closing date आपको 25 सितंबर रहेगा। मैंने क्या कहा? मैंने कहा है कि Bihar Polytechnic की मॉपअप राउंड 20 सितंबर से शुरू होगा और 25 सितंबर को खत्म हो जाएगा। सुन लो, मॉपअप राउंड काउंसलिंग में सभी छात्र भाग ले सकते हैं। वो छात्र भाग लेंगे जो छात्र को कॉलेज मिल गया है, बट कॉलेज में एडमिशन भी ले लिया है, लेकिन कॉलेज पसंद नहीं है, ब्रांच पसंद नहीं है, वो मॉपअप में भाग लेना चाहता है तो आप मॉपअप कर सकते हो। मॉपअप में वो बच्चे भाग ले सकते हैं जो इससे पहले वाला काउंसलिंग नहीं करवाया था, वो भी भाग ले सकता है मॉपअप राउंड में। मॉपअप राउंड में वो लोग, वो लोग तो भाग लेंगे ही लेंगे जिनको कॉलेज नहीं मिला था। मॉपअप राउंड में वो छात्र भी भाग लेंगे जिनको फर्स्ट और सेकेंड में नाम आया था लेकिन कॉलेज में एडमिशन कराने नहीं जा सका। तो मॉपअप राउंड में वो तमाम छात्र भाग लेंगे जो सिर्फ और सिर्फ Bihar Polytechnic का पेपर दिया था, वो तमाम छात्र मॉपअप राउंड का भाग लेंगे। ठीक है सर, आइएगा। जो आपको 20 सितंबर से शुरू होगा और 25 सितंबर को क्या हो जाएगा, लास्ट हो जाएगा। अब आइएगा सर, कहता है मॉपअप राउंड, राउंड का जो 25 सितंबर को खत्म हो जाएगा। अब मॉपअप राउंड का जो रिजल्ट आएगा, ये किसको किसको कॉलेज मिला वो आपको सर पता है 27 सितंबर को आएगा। इसका मतलब है दुर्गा पूजा आपको बढ़िया मनेगा। मैंने कहा कि 27 सितंबर को मॉपअप राउंड का लिस्ट आ जाएगा कि किसको किसको कॉलेज मिला। दुर्गा पूजा मतलब हैवी में कटेगा ना, है ना। तो दुर्गा 27 सितंबर को आपको लिस्ट आ जाएगा, जिसका एडमिशन जो है वो आपको सर 1 अक्टूबर से लेकर के 5 अक्टूबर तक होगा। 27 सितंबर को रिजल्ट आएगा मॉपअप राउंड का और 1 अक्टूबर से 5 अक्टूबर तक एडमिशन होगा। बाकी सारी कहानियां अब चलते हैं मेन पेज पे लेकर के। ठीक है, सबसे पहले आपको करना क्या है, बीसीसी के वेबसाइट। अच्छा एक बात और सुन लो भी तुम लोग, आ जाओ सर, एक चीज तुम लोग थोड़ा सुनो तो सर, आप लोग थोड़ा सुनिएगा, ठीक है। हाँ, मैंने क्या कहा, मैंने कहा ना मेरे साथी मेरी बात को समझना, ये जो पीडीएफ आया है ना, अभी जो पीडीएफ आया है बीसीसी की तरफ से, ये पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम आईडी पे अपलोड कर दिए हैं। जो लोग हमारे टेलीग्राम आईडी को ज्वाइन नहीं किए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम आईडी का लिंक है, उसे ज्वाइन कर लीजिए। आपके मन में अगर इतना सा भी पॉलिटेक्निक को लेकर के डाउट है तो इस परिवार के साथ जुड़ जाइए। ये परिवार आपकी हर एक सपना को साकार करेगा, क्योंकि मेरे साथी पॉलिटेक्निक की हर एक डाउट को क्लियर करेंगे। तो अगर आपने इस परिवार को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। मैं आपकी हर सपना को साकार करता हूं तो मेरे भी सपना को साकार कर देना। तहे दिल से शुक्रिया मेरे साथी, क्योंकि मैं हाथ किसके पास फैलाऊंगा, आपके पास ना, क्योंकि मैं चाहता हूं ना मेरे साथी कि पॉलिटेक्निक की रियल कहानी हर एक घर तक पहुंच सके। पॉलिटेक्निक को लेकर के जो गुमराह किया जाता है लोगों को, उसे बंद करना है।
ठीक है, आ जाओ सर, ठीक है। तो सभी लोग, और दूसरी बात है, अब जिन लोगों को अंदर डाउट है तो आप सब हमारी इंस्टाग्राम आईडी को ज्वाइन कर लो। हमारी इंस्टाग्राम आईडी में बता दे रहा हूं, वहां पे मैं लाइव आऊंगा और हर एक बच्चे के डाउट को मैं क्लियर करूंगा सर, ठीक है। हाँ, मेरा इंस्टा आईडी क्या है? मेरा इंस्टा आईडी है संदीप, संदीप हाइफेन अठारह बयालीस जीरो। आप क्या करिएगा, इससे इंस्टा पे जाइएगा, इतना सर्च करिएगा, मेरा आईडी खुल जाएगा, उसे फॉलो कर लेना। दस हजार से ज्यादा लोग वहां पे ज्वाइन होंगे। आपने हजारों लोगों को फॉलो किया होगा, क्या फायदा मिला नहीं मिला मुझे पता नहीं, लेकिन एक बार इसे ज्वाइन करके देखना, पूरा विश्वास है कि आपको जरूर हेल्प मिलेगा। ठीक है सर, आ जाइएगा। और ठीक है, अब आते हैं सर हम लोग अपनी दुनिया में। ठीक है, आपको ये पीडीएफ मैंने दे दिया, ये पीडीएफ जिन लोगों को देखना है तो आप जाइएगा बीसीसी के वेबसाइट पे, सर्च करिएगा गूगल पे बीसीसी, इस प्रकार से खुलेगा आपके सामने। देखो आपका जब सीट मैट्रिक्स आएगा तो यहां पे आएगा, सीट मैट्रिक्स यहां होगा। ठीक है, जैसे देखो यूजीएमसी का सीट मैट्रिक्स आया हुआ, सबका सीट मैट्रिक्स आया, लेकिन सबसे बड़ी नोटिस है Bihar Polytechnic पीई का। देखो नोटिस आया, इसे डाउनलोड करके जो मैंने पढ़ाया है वो ये। ठीक है, अब बताओ मेरे साथी कि आप काउंसलिंग कैसे करना है। आ जाओ, अब पहले रुको मेरी बात को सर, ठीक है। अब हमारी कहानी एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं सर, ठीक है, सुनना मेरी बातों को। हम सभी छात्रों को कहना चाहते हैं अब काउंसलिंग करना कैसे है, इसके लिए मैं आपको एक बहुत बड़ी टिप्स बता रहा हूं सर, ठीक है, आप इसे जरा सुनते जाना है सर, ठीक है। दूसरी बात, एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं, आप तमाम छात्रों को जरा सुन लेना। आ जाओ सर, ठीक है। देखो काउंसलिंग आप खुद से करना, ठीक है, बट मैं आपको जो चीजें यूट्यूब पे बताऊंगा उसे जरा फॉलो कर लेना। पिछले बार क्या हुआ, तीस तीस हजार वाले को कॉलेज मिला और अठारह हजार वाले को कॉलेज नहीं मिला। तो मैं बार बार कहता हूं, पहले आप ये देखो कि किस कॉलेज में कितना सीट है, किस कॉलेज का कटअप कितना जाता है, किस कॉलेज में एससी में कितना सीट है, ईबीसी में कितना सीट है, ओबीसी में कितना सीट है, उस कॉलेज में ओबीसी का कटअप क्या जाता है, बीसी का कटअप क्या जाता है। और इस बार हम क्या करेंगे ना, सीट मैट्रिक्स आएगा तो तमाम बातें हम आपको बता देंगे कि इतना से इतना रैंक वाले को ये कॉलेज डालना है एक नंबर में, ठीक है। हाँ, तमाम चीजें हम आपको इस बार यूट्यूब पे बता देंगे। 19 सितंबर मतलब आपकी पूरी परेशानी दर्द खत्म हो जाएगा। हमारे इसके बाद जो वीडियो जाएगा उस वीडियो को देखना मत भूलना, ठीक है। अब आइएगा सर, जो लोग हमारे यहाँ काउंसलिंग कराने के लिए पेमेंट दिए थे, क्योंकि आपको पता है पूरे यूट्यूब पे सबसे पहला एक टीचर है जो काउंसलिंग करना शुरू किया था, आपको पता होगा 2021 से मैं कर रहा हूं। 2021 में मैंने 21 से पढ़ाना शुरू किया और 21 से मैंने काउंसलिंग करना शुरू किया, क्योंकि बच्चे का सबसे ज्यादा डर था काउंसलिंग को लेकर के। सर मैं गांव से हूं, सर हमें पता नहीं है कौन कॉलेज देना है नहीं देना, प्राइवेट कॉलेज भरा जाता था गलती से। तो सर मैंने 2021 से मैंने एक टीम बनाया काउंसलिंग को स्पेशल, और आज तक वो चलता रहा है और आज तक ऐसा चलता रहा है मेरे साथी, जो आप सबकी ताकत ने सबको बहला दिया। और आज यूट्यूब पे तमाम टीचर काउंसलिंग करना शुरू कर दिए हैं।
ठीक है, तो अब देखो सर, सभी लोग हमसे काउंसलिंग करा नहीं पाएंगे, आपको पता है, ठीक है, इसलिए मैं इस बार खुद मैं आपको बताऊंगा यूट्यूब पे, ठीक है, कौन-कौन कॉलेज आपको डालना है, नहीं डालना है, ठीक है, समझ गए ना, सब कुछ आपको 19 सितंबर की पूरे परेशानी को मैं खत्म कर दूंगा। लेकिन दूसरी बात, जो हमारे यहाँ काउंसलिंग के लिए पा-, Mop-up Round का पेमेंट दे दिए थे, उनका टोकन नंबर मिल गया होगा, टोकन नंबर के अनुसार आपके पास कॉल जाएगा। दूसरी बात, जो लोग हमारे यहाँ पेमेंट नहीं दिए हैं, जिनको काउंसलिंग करवाना है, तो हम आपसे कहेंगे कि अगर आपको लगता है कि नहीं कराना है तो फिर आप करा सकते हैं, या फिर हम आपको यूट्यूब पे भी बता देंगे, ठीक है। हाँ, लेकिन जिनको समझ नहीं आता है तो आप हमसे करा सकते हैं काउंसलिंग, हमसे क्या हमारी टीम करेगी सर, ठीक है। हाँ, अब बताओ हमारे यहाँ काउंसलिंग कराने के लिए रूल क्या है, आपको भेजना पड़ेगा पॉलिटेक्निक का एडमिट कार्ड, ठीक है। हाँ, एडमिट कार्ड पॉलिटेक्निक का, और पॉलिटेक्निक का जो रैंक कार्ड आया है वो वाला रैंक कार्ड पॉलिटेक्निक का, और Mop-up Round का काउंसलिंग का फी आपको 250 रुपया लगता है। मैंने क्या कहा, Mop-up Round का काउंसलिंग का फी 200 कितना लगता है, 50 रुपया लगता है। इस बात को अपने दिल में रखना सर, ठीक है। हाँ, आइएगा, एडमिट कार्ड, रैंक कार्ड और ये 250 रुपया, ये तीन चीज पता है आपको क्या करना है। ये वाला व्हाट्सएप नंबर चाहे ये वाला व्हाट्सएप नंबर पे क्या करना है, भेज देना है। अब एडमिट कार्ड और रैंक कार्ड ये दो में से किसी भी व्हाट्सएप नंबर पे भेजिएगा। पेमेंट कहां करना है, सुन लो मेरी बातों को सर। आपको पेमेंट जो है ना ये 250 रुपया, ये वाला व्हाट्सएप नंबर के डीपी में क्यूआर कोड लगा होगा, स्कैनर लगा होगा। व्हाट्सएप में जहां फोटो दिखता है ना, वहीं पे फोटो में क्यूआर कोड लगा होगा, उसी क्यूआर कोड पर 250 रुपया पेमेंट कर दीजिएगा। बैंकिंग नेम मनदीप कुमार लिखेगा। ये वाला व्हाट्सएप नंबर के डीपी में भी क्या होगा, क्यूआर कोड लगा होगा, उसी क्यूआर कोड स्कैनर पे पेमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। या फिर आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा कि हमें क्यूआर कोड भेज दीजिए, तो आपको क्यूआर कोड सेंड कर दिया जाएगा। आप मैसेज करिएगा क्यूआर कोड सेंड करिए सर, तो आपको क्यूआर कोड सेंड हो जाएगा। आप जैसा ही ये तीन चीज व्हाट्सएप पे भेजिएगा तो आपको मिलेगा टोकन नंबर। कौन सा नंबर मिलेगा आपको, मिलेगा टोकन नंबर सर, ठीक है। हाँ, फिर 20 तारीख से लेकर के 25 के बीच आपका काउंसलिंग हो जाएगा। क्योंकि पिछला बार हुआ क्या ना, बच्चा ज्यादा आ गया सर, बहुत ज्यादा, उम्मीद से ज्यादा, क्योंकि पता है सर। अब हाँ एक मिनट सुनो, आप कहोगे सर हम कैसे मानेंगे कि आप हमारा काउंसलिंग कर दीजिएगा, पैसा लेकर भागिएगा नहीं, नहीं सुनिएगा, जैसी काउंसलिंग शुरू होगा आपके पास कॉल जाएगा, आपको 20 मिनट कॉल पे रखा जाएगा। वो 20 मिनट में आपको बताना होगा कि सर हमें किस टाइप का कॉलेज चाहिए। फिर आपके कट ऑफ के अकॉर्डिंग, हमारे यहाँ काउंसलिंग कराने का तीन फायदा, आपका जो यहाँ पे काउंसलिंग हुआ वो कट ऑफ के अकॉर्डिंग होगा, रैंक के अकॉर्डिंग यहाँ पे काउंसलिंग हुआ, सभी गवर्नमेंट कॉलेज डाल देंगे। अगर आप कहिएगा सब ब्रांच डालने के लिए तो सब ब्रांच डाल देंगे, लेकिन कट ऑफ के अकॉर्डिंग डालेंगे, ठीक है। ऐसे अगर आप कहिएगा ना सर हमको सिविले डालिए तो सिविले डाला जाएगा, ठीक है। लेकिन 20 मिनट आपको कॉल पर रखा जाएगा, वो 20 मिनट में आप अपने विचार को मेरे पास प्रकट करिएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका काउंसलिंग होगा।
फिर उसी में आपको ओटीपी जाएगा, आपके नंबर पे ओटीपी बताइएगा। फिर आपका काउंसलिंग जब सक्सेसफुल हो जाएगा पूरा, तो आपके व्हाट्सएप पे काउंसलिंग का रिसीविंग पीडीएफ डाल दिया जाएगा। फिर जब रिजल्ट आएगा तो उसी पीडीएफ को डाल कर पीडीएफ में रहेगा, फिर कॉलेज जाकर के एडमिशन ले लीजिएगा, ठीक है। हाँ, तो आपको कहीं पे नहीं होगा कुछ दिक्कत, क्योंकि सर ये परिवार हमेशा जिंदा है आपकी सफलता के लिए, ठीक है। आ जाना सर, ठीक है। आपने समझ गया तो इतना चीज भेजिएगा, आपको टोकन नंबर मिल जाएगा। ऑफिस का टाइम है सुबह नौ से लेकर के शाम सात बजे तक। सुबह नौ बजे से लेकर के शाम सात बजे तक ही ऑफिस चालू रहता है। ये पेमेंट जो है मेरे साथी, आपको हो सकता है उन्नीस सितंबर या बीस सितंबर को लास्ट हो जाएगा। ये उन्नीस सितंबर या बीस सितंबर से पेमेंट क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। ये बीस सितंबर तक पेमेंट होगा सर, ठीक है। हाँ ठीक है, इसलिए जितना जल्दी टोकन नंबर लीजिएगा उतना ही जल्दी कॉल जाएगा। दूसरी बात, जिनके पास पैसा की समस्या है मेरे साथी, आपसे विनती है, प्लीज आप काउंसलिंग के लिए कहीं पैसा मत देना। हम आपको यूट्यूब पे बता देंगे कौन-कौन सा कॉलेज आपको डालना है, आप वहां से कर लीजिएगा सर, ठीक है। मैं आपके साथ हूं ना, टेंशन नहीं लेना सर, मैं आपके साथ हूं, ठीक है, और हमेशा साथ रहूंगा जब तक आपको कॉलेज पहुंचा नहीं दे। अब मैं आपको बताता हूं ना, मेरे पास सौ से ज्यादा प्राइवेट कॉलेज वाला आया है। मैंने सर खुलेआम एक ऐसा टीचर है कि प्राइवेट कॉलेज का मैंने विरोध किया यूट्यूब पे, मैंने उसकी हर एक सच्चाई चीजों को मैंने प्रकट किया सर। वो वीडियो पे लगभग पंद्रह हजार से प्लस व्यू गया, हमें बहुत सारे कॉलेज से धमकियां आया सर। मैं नहीं डर सकता हूं ना, क्योंकि मुझे खड़ा कौन किया, आप किए हो, ठीक है। तो तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और पॉलिटेक्निक 2025 का भी बैच चल रहा है, तो सर भी पैरामेडिकल को देखना है। ये परिवार को जल्दी जल्दी सभी लोगों तक शेयर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा। तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, दिल से thank you. सभी का मनोकामना पूरा होगा, टेंशन मत लेना, हम जिंदा हैं। Thank you.